हे नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए और काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में। और गाइस आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले Oppo का A15s और ये रहा उसका रिटेल पैकेजिंग। गाइस इसके पहले Oppo का A15 launch हुआ था, जिसमें आपको three G B RAM thirty two G B storage का वेरिएंट देखने मिलता था और यहाँ पे आपको फोर जी बी और सिक्सटी फोर जी बी का वेरिएंट देखने मिलता है। प्लस गाइस इसमें जो सेल्फी कैमरा है वो भी उन्हें अपग्रेड किया है, जो है एट मेगापिक्सल का। प्रीवियस वेरिएंट में फाइव मेगापिक्सल का था। तो यहाँ पे हम करेंगे इसकी unboxing and first impression. So let's get started. So guys यहाँ पे आपको Oppo की ब्रांडिंग देखने मिलती है। ये है four G B sixty four G B variant और एक्चुअल Oppo A15s की इमेज यहाँ पे प्रोवाइड की है। और यहाँ पे आपको देखने मिलते हैं उसके स्पेसिफिकेशन, जैसे कि four G B RAM, sixty four G B का इनबिल्ट Storage, six point five two inch का H D plus screen, A I triple camera and four thousand two hundred thirty M H की लार्ज बैटरी। सो गाइस जैसे हम इसे अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले यहाँ पे आपको देखने मिलते हैं उसके यूजर मैनुअल्स। उसी के साथ उन्होंने यहाँ पे सिलिकॉन ट्रांसपेरेंट केस प्रोवाइड की है और नीचे की तरफ यहाँ पे आपको देखने मिलता है वो एक्चुअल फोन। गाइज ये फोन काफ़ी लाइट वेट महसूस हो रहा है, तो इस फोन को फिलहाल हम रखते हैं साइड में। नीचे की तरफ यहाँ पे उन्होंने चार्जिंग ब्रिक प्रोवाइड किया है, जो एक नॉर्मल चार्जर है टेन वॉट्स का। और यहाँ पे उन्होंने माइक्रो यूएसबी केबल प्रोवाइड की है, जो एक डेटा केबल या फिर आप चार्जिंग केबल इसे बोल सकते हो। सो गाइज यहाँ पे फोन के ऊपर का जो प्लास्टिक रैप है उसे हम रिमूव करते हैं और आप देख सकते हो यहाँ पे काफी बढ़िया फैंसी व्हाइट कलर उन्होंने प्रोवाइड किया है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम करते हैं इसे पावर ऑन और करते हैं इसमें सारी चीजें सेटअप। सो सबसे पहले यहाँ पे मैं बात करना चाहता हूँ इसके बिल्ड क्वालिटी की। तो यहाँ पे काफी बढ़िया फैंसी व्हाइट कलर उन्होंने प्रोवाइड किया है, जो आता है कंप्लीटली ग्लॉसी फिनिश के साथ और यहाँ पे कंप्लीट जो बॉडी है प्लास्टिक बिल्ड के साथ आपको प्रोवाइड की है। बढ़ते इसके पोर्ट्स की तरफ, तो नीचे की तरफ आपको देखने मिलता है एक स्पीकर, माइक्रो यूएसबी पोर्ट, एक माइक और थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक। लेफ्ट हैंड साइड में उन्होंने प्रोवाइड किया SIM ट्रे, जिसमें आप इंसर्ट कर सकते हो दो SIM कार्ड और एक Memory कार्ड। और राइट हैंड साइड में आपको देखने मिलता है वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन और पावर बटन। उसी के साथ बढ़ते इसके डिस्प्ले की तरफ, तो यहाँ पे आपको 6.52 इंच का 720p 60 हर्ट्ज का डिस्प्ले प्रोवाइड किया है, जो यहाँ पे आता है 480 निट्स की ब्राइटनेस के साथ। सो अगर आप आउटडोर्स में इसे यूज़ कर रहे हो तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। और उसी के साथ जो स्क्रीन का फ्रंट है वहाँ पे आपको ड्रॉप नॉच डिस्प्ले उन्होंने प्रोवाइड किया है। सो गाइज व्यूइंग के लिए यहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है इस पर्टिकुलर स्क्रीन में। फिर उसके बाद हम बढ़ते हैं इसके कैमरा की तरफ, तो यहाँ पे आपको रेयर में 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने मिलता है एफ टू पॉइंट टू अपर्चर के साथ, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा और फ्रंट सेल्फी कैमरा की अगर मैं बात करूँ तो 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा प्रोवाइड किया है एफ टू पॉइंट ओ अपर्चर के साथ। और इसके कैमरा यूआई की अगर मैं बात करूँ तो टिपिकल यूआई देखने मिलता है, जहाँ पे photo mode, video mode, portrait mode, extra settings में मैक्रो मोड्स के सेटिंग्स आपको देखने मिलते हैं, तो आप मैक्रो मोड में भी इसे यूज़ कर सकते हो। सो आउटडोर लाइटिंग कंडीशंस में हमने यहाँ पे कुछ फोटोज़ क्लिक किए हैं और आप देख सकते हो यहाँ पे वो सारे इमेजेस आपको डिस्प्ले हो जाएंगे। ज़्यादा यहाँ पे आपको डायनामिक रेंज देखने नहीं मिलता है इन पर्टिकुलर कैमराज में। फ्रंट कैमरा भी यहाँ पे आपको काफ़ी डिसेंट इमेजेस प्रोवाइड करेगा।
एंड उसी के साथ बढ़ते इसके प्रोसेसर की तरफ, तो यहाँ पे आपको हीलियो का पी थर्टी फाइव प्रोसेसर उन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड किया है, जो आता है four G B RAM, sixty four G B का इनबिल्ट स्टोरेज के साथ। सो गाइस, यहाँ पे जो नॉर्मल टास्किंग होता है वो यहाँ पे काफ़ी अच्छी तरीके से होगा। हालांकि हाई एंड गेमिंग्स या फिर हाई एंड एप्लीकेशंस के लिए ये प्रोसेसर इतना सूटेबल नहीं है, बट यहाँ पे हमने कॉल ऑफ ड्यूटी गेम इसमें खेला एंड ट्रस्ट मी यहाँ पे मुझे कॉल ऑफ ड्यूटी में कोई भी लैग महसूस नहीं हुआ, काफ़ी स्मूथली ये गेम चल रहा था। हालांकि सिर्फ मैंने कॉल ऑफ ड्यूटी इसमें इंस्टॉल किया, बाकी के एप्लीकेशंस यहाँ पे इंस्टॉल नहीं किए थे। फिर हम बात करेंगे इसके ओएस की, तो यहाँ पे आपको कलर ओएस 7.2 प्रोवाइड किया है, जो आता है यहाँ पे एंड्रॉयड 10 के साथ। और यहाँ पे जो इसका यूआई है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, कोई भी ब्लोटवेयर एप्लीकेशंस उन्होंने यहाँ पे नहीं रखे थे। और गाइस कस्टमाइजेबल यूआई है, आप ऐप के आइकन्स वगैरह हर एक चीज़ यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो। सो गाइस जो कलर ओएस 7.2 है वो काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे उन्हें ऑप्टिमाइज किया है। एंड जी हाँ गाइस, यहाँ पे आपको इसमें फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने मिलता है and trust me on this, काफ़ी बढ़िया और रिस्पॉन्सिव इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर है। प्लस यहाँ पे हमने फेस अनलॉक भी इसमें सेट किया था और फेस अनलॉक भी यहाँ पे मुझे काफ़ी रिस्पॉन्सिव लगा। एंड गाइज यहाँ पे आपको इसमें डाउन फायरिंग स्पीकर उन्होंने प्रोवाइड किया है, जिसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी डिसेंट है। यहाँ पे हमने कुछ सैंपल इसमें सुने एंड, uh, मतलब काफ़ी डिसेंट सी ऑडियो क्वालिटी मुझे यहाँ पे सुनाई दे रही थी। सो यहाँ पे मैं एक वीडियो सैंपल प्ले करूँगा जिसमें आप सुन सकते हो इसकी audio quality.
I'm just good at caring too much. I'm just good at caring too much. Is it too much to ask that you be all mine? I never was good at sharing. I'm just good at caring too much.
And बढ़ते इसके बैटरी की तरफ, तो यहाँ पे आपको 4230 एम एच की बैटरी उन्होंने प्रोवाइड की है, जहाँ पे आपको कोई भी फास्ट चार्जिंग कैपेबिलिटी देखने नहीं मिलती है। बट गाइस जो बैटरी लाइफ है इसकी काफ़ी डिसेंटली आप अप्रॉक्सीमेटली 5 टू 6 आवर्स तक इसे यूज़ कर सकते हो कंटिन्यूस यूसेज पे। सो गाइस बैटरी के मामले में जी हाँ काफ़ी डिसेंट, या फिर आप बोल सकते हो 4230 काफ़ी अच्छी बैटरी उन्होंने प्रोवाइड की है इस पर्टिकुलर फ़ोन के लिए। सो गाइस बस यही था एक overview, unboxing and first impression इस पर्टिकुलर डिवाइस का, जो है Oppo का A15s। और इसके प्राइसिंग की अगर मैं बात करूँ तो अप्रॉक्सीमेटली 11,500 रुपीज़ के प्राइस में आपको ये डिवाइस अवेलेबल मिल जाएगा। सो अगर किसी को इसे परचेस करना है तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में ड्रॉप कर दूंगा, वहां पे जाके आप इसे परचेस कर सकते हो। सो गाइस बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही tech रिलेटेड unboxing के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज़ मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।